सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियोस सबसे पहले। bell icon दबाना ना भूलें।
हमारे यहाँ विवाह एक sanskar है। अगर सनातन संस्कृति को जाने तो विवाह एक sanskar है। और दुर्भाग्य की बात है कि आज ये sanskar नहीं रह गया, ये सब औपचारिकता रह गई है। औपचारिकताएं इतनी ज़्यादा बढ़ गई हैं कि हमारा मूल खो गया कहीं उसमें, हमारी आत्मा कहीं खो गई उसमें, क्योंकि धर्म हमारी आत्मा है, वो खो गई उसमें। जब रिंग सेरेमनी होती है, अर्थात जब ये सब अंगूठी पहनाना और सारी चीज़ें होती हैं, एक चीज़ और मैं इंगित करना चाहूँगा, यहाँ एक नई कहानी चल पड़ी है, मुझे लोगों ने बताया, मेरे पास कुछ वीडियो भी आए कि जब लोगों के यहाँ रिंग सेरेमनी हो रही है तब वे एक दूसरे के गले में, जिनकी रिंग सेरेमनी हुई है, माला तक डाल रहे हैं, माला तक डाल रहे हैं। जबकि ऐसा नहीं है कि रिंग सेरेमनी होने के बाद विवाह टूटे नहीं हैं, मतलब ज़रूरी नहीं है कि विवाह हुए हैं, ऐसे केसेस भी हैं और होते हैं। बाद में कुछ ऐसी चर्चा होती है कि शादी नहीं हो पाती, विवाह नहीं हो पाता, और उसमें रिंग सेरेमनी में एक नई कहानी आ गई है माला डालने की एक दूसरे के गले में। अब तो यहाँ जो सबसे तारीफ की बात है कि किसी को भी इतने बुद्धि बुद्धिजीवी लोग, तथाकथित बड़े छोटे सब होते हैं। अब बड़ों की स्थिति ये हो गई है, बच्चों के मामले में बोल नहीं सकते, ऐसी स्थिति करवा ली उन्होंने कि उनकी बात कोई सुनता ही नहीं है। और जो तथाकथित बच्चे जवान हैं वो अपने के आगे किसी की चलने नहीं देना चाहते आज की तारीख में। लेकिन आप सबको जानकर ये बड़ी प्रसन्नता होगी और जरा आश्चर्य भी होगा कि माला डालना अपने आप में एक विवाह है, जिसको आप वरमाला कहते हैं। इस माला का डालना अपने आप में एक विवाह है, जिसे गंधर्व विवाह बोला गया है। ध्यान रखिएगा, क्योंकि रिंग सेरेमनी में कहीं ना कहीं गणेश पूजन तो होता ही है, है ना। ऐसी स्थिति में अगर स्त्री और पुरुष, लड़का और लड़की एक दूसरे के गले में माला डाल रहे हैं तो उनका गंधर्व विवाह हो गया। पहली चीज ये समझ लीजिए। अब आप सोचिए, जो अभी जीवन, अभी कुछ कंफ्यूजन्स हो सकते हैं, चीजें रखते हैं, और उनका विवाह हो गया और उन्हें वो मजाक लग रहा है, उन्हें वो मजाक लग रहा है। और ये मजाक सीरियसली देखा जाए तो अब विवाहों में भी हो रहा है।
कि जब जयमाल का वक्त होता है तब कोई उठा रहा है, कोई गिरा रहा है, कोई पीछे हट रहा है, कोई मतलब मजाक कर लिया है, जबकि वो एक बहुत सुंदर दर्शन है और वो रीति है जहां आपको सीरियस होना चाहिए, जहां आपको भाव होने चाहिए, क्योंकि आपकी जयमाल डलने का मतलब गंधर्व विवाह, उसके उस विवाह के बाद फिर आपका वैदिक विवाह है जो अग्नि को साक्षी मानकर है। लेकिन क्या करें, जैसे आपने बैचलर पार्टी आदि की बात करी, आज एक नई चीज और चल पड़ी है, विवाह के पहले फोटोशूट, वो क्या वीडियो वीडियो क्या तो भी बनता है, मुझे एग्जैक्ट नाम ध्यान नहीं आ रहा है, pre wedding shoot, right, pre wedding shoot, मतलब निष्कृष्टता की हद है, निम्नता और नीचता की हद है कि जिनका अभी विवाह नहीं हुआ है उनका फोटोशूट, उनका वीडियो शूट, उनका प्री वेडिंग जिस तरीके से डिजाइन किया जा रहा है। एक ज़माना था, एक दर्शन था हमारे यहाँ कि अगर स्त्री ने, लड़की ने अपना हाथ पुरुष को दे दिया, देवयानी की चर्चा आती है ययाति की कथा में कि जब देवयानी कुएं में गिर गई और ययाति जब वहां से गुजरे, देवयानी में आवाज़ लगाई, तो जब देवयानी ने सिर्फ कुएं से निकालने के लिए जब ययाति ने हाथ खींचा तो देवयानी का हाथ मांगा, तो देवयानी ने कहा कुएं में पड़ी रहूंगी, मर जाऊंगी, लेकिन ये ध्यान रखना अगर आपने मेरा हाथ पकड़ लिया तो आपका, मेरा हाथ अगर आपके पास चला गया तो आप मेरे पति हो गए। आप जानते हैं एक स्त्री का हाथ किसी पुरुष के हाथ में दे देना किसी भी कंडीशन में, ये नहीं कि इन प्रकारन मजाक में भी ये संभव नहीं है। आप समझिए मेरी बात को, मैं क्या कहना चाहता हूं। और साहब हमारे यहाँ हमारे धर्मशास्त्र में यह स्पष्ट है कि वो देवयानी का विवाह ययाति के साथ हुआ, यह आपको भी मालूम है, फिर शर्मिष्ठा के साथ, एनीवेज। और ये बेशर्मी की हद प्री वेडिंग शूट, मैं आश्चर्य करता हूं कि क्या वास्तव में हम भारतीय संस्कृति के वो हैं। एक प्री वेडिंग शूट हो गया, एक आजकल प्रेगनेंसी शूट हो गया। मतलब मैं, मैं क्या कहूं, मैं बस क्या कहूं, मैं क्या करने जा रहे हो भैया, तुम क्या करना चाहते हो, तुम्हें कुछ आइडिया भी है तुम क्या कर रहे हो? एक लड़का एक लड़की जिनका अभी विवाह नहीं हुआ और उनके वो वेडिंग शूट देखिए आप, उनके आप फोटोज देखिए आप, क्या चल रहा है ये। और ये सारा कुछ मामला हमारी संस्कृति को खत्म करने के लिए तैयार हो रहा है। माँ बाप भी बड़ी खुशी से करा रहे हैं, उन उल्लुओं को भी नहीं मालूम कि ये हो क्या रहा है। वो उसको आधुनिकता समझ रहे हैं, आधुनिकता के नंगेपन में वो सब समा रहे हैं। इन लोगों को भी कोई आइडिया नहीं है, और आइडिया है तो कुछ बोल नहीं रहे हैं। ना जाने क्या सांप सूंघ गया इन लोगों को, ना जाने कौन सा सांप सूंघ गया इन लोगों को।
बेटी जब किसी के यहाँ विवाह होकर घर जाती है तो वो लक्ष्मी होती है। अब लक्ष्मी जैसा कुछ रहा ही नहीं। उसका, उसका प्रथम चरण जब महावर के साथ अक्षतों के अक्षत से भरे हुए कलश को ढ-, ढकेलता है तो महालक्ष्मी का पैर कहलाता है। ना अब महालक्ष्मी है ना लक्ष्मी, अब तो न जाने क्या है। और ऐसी स्थिति में आप सोचो हम जा कहाँ रहे हैं, समाज को हम क्या दे रहे हैं। ऐसे कोई अपना हाथ किसी के हाथ में, अपने आप को किसी गोद में कैसे बिठा सकता है? कल्पना करके देखिए। और बेशरम वो माता-पिता भी देख रहे हैं वीडियो शूट को, देखो हमारे बच्चों का प्री वेडिंग शूट देखो, wow this is very nice. मर जाओ चुल्लू भर पानी में डूब के, तुम्हारा वेरी नाइस। मैं सच कह रहा हूं आपसे। मतलब तुम नकल होड़ जो भी तुम, जिसको तुम मॉडर्न कह रहे हो, ये मॉडर्न है, ये मॉडर्न है जिसमें तुम्हारी नैतिकता, तुम्हारी शुचिता, तुम्हारी शुद्धता, तुम्हारी सब समाप्त हो जा रहा है। तुम इसको मॉडर्न एज कहते हो। विचार करके देखो थोड़ा सा।